SANSAR KRANTI NEWS चैनल की टीम मौजूद है आज सफ़ीदों के ऐतिहासिक मंदिर नागक्षेत्र मंदिर में। यहाँ सोमवार को जैसे महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जा रहा है, उसी बारे में हम यहाँ हमारे से मुख्य पंडित जी हैं यहाँ, इनसे हम इस कार्यक्रम के बारे में पूरी जानकारी लेंगे कि किस तरह का ये महाशिवरात्रि का जो कार्यक्रम रखा गया है, किस दिन से ये शुरू होगा और कब तक चलेगा, इस बारे में पूरी जानकारी लेना चाहेंगे। आ, हमारे साथ मौजूद हैं पंडित जी। पंडित जी, महाशिवरात्रि का त्यौहार है सोमवार को, ठीक है जी, तो ये किस तरह का कार्यक्रम, जैसे कुरुक्षेत्र भूमि के परम पावन तीर्थ नागक्षेत्र में महाशिवरात्रि का ये पावन पर्व मनाया जा रहा है भगवान शंकर भगवान जी का, तो इस बारे में आप हमें पूरी जानकारी दो ताकि हम अपने आ, संस, संसार क्रांति चैनल के माध्यम से आ, पूरे अपने दर्शकों को दिखा सके कि जो ये ऐतिहासिक मंदिर है, ऐतिहासिक जगह है, नागक्षेत्र मंदिर है ये, तो किस तरह का ये कार्यक्रम होगा और इसमें क्या-क्या कार्यक्रम रहेंगे, ता, तारीख कब से किस तारीख से शुरू होगा और कब तक ये चलेगा, इस बारे में हमें ज़रा विस्तार से जानकारी दीजिए।
संसार क्रांति को देखने वाले सभी दर्शकों के लिए हमारी ओर से हर हर महादेव, हर हर महादेव। ये परम पावन स्थान नाग क्षेत्र के नाम से प्रसिद्ध है। कुरुक्षेत्र भूमि के अंदर महाभारत के अंत के समय महाराजा जन्मेजय ने अपने पिता महाराजा परीक्षित की मुक्ति के लिए, सर्पों से बदला लेने के लिए यहाँ एक यज्ञ किया था और उस यज्ञ के लिए सांपों की आहुतियां दी जा रही थी। उस समय महर्षि आस्तिक के द्वारा उस यज्ञ को रोक दिया गया और ये नाग क्षेत्र उसी समय से प्रसिद्ध हुआ। उस काल के अंदर यहाँ पर भगवान सदाशिव की स्थापना की गई। समय समय पर राजाओं ने इस मंदिर की स्थापना की, जीर्णोद्धार किया। लगभग आज से 35 वर्ष पहले भगवान शिव का जीर्णोद्धार किया गया था। समय क्रम के अनुसार भगवान सदाशिव के मंदिर के अंदर भगवान शिव की प्रतिमाएं जो है वो क्षरित तो हो गई, अर्थात उनका स्वरूप बिगड़ गया। सनातन पद्धति के अंदर ये कहा गया है, जो मूर्तियां क्षरित तो हो जाती हैं, खंडित तो हो जाती हैं, उनकी पुनः स्थापना की जाती है। महाशिवरात्रि का ये पावन पर्व जो है सनातन धर्म के अंदर अपना विशेष महत्व रखता है और उसी महत्व को ध्यान में रखते हुए यह भगवान सदाशिव की पंचायतन के साथ, जिसके अंदर भगवान गणपति, माँ पार्वती, स्वामी कार्तिकेय जी और नंदी जी महाराज भी इसमें सम्मिलित हैं। उनका विधि विधान के साथ जो है पूजन का कार्य प्रारंभ हो चुका है। विद्वानों की टीम जो है, विद्वानों का समूह एक तारीख से यहाँ पर भगवान की वेद विधि के साथ महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए, अघोर मंत्र का जाप करते हुए, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए इस यज्ञ को प्रारंभ कर चुका है। इस यज्ञ की प्रारंभ जो है नांदी श्राद्ध के द्वारा एक तारीख को प्रारंभ किया गया। और उसके अंदर जैसे मनुष्य के शरीर के अंदर पांच तत्व अपना महत्व रखते हैं, उन्हीं पांच तत्वों को ध्यान में रखते हुए कल भगवान का जो है प्रातःकाल स्वागत किया गया और शाम के समय भगवान का जल के अंदर अधिवासन किया गया, जल तत्व को ध्यान में रखते हुए। और दो तारीख को प्रातःकाल भगवान का धान्याधिवास अन्न आदि के अंदर जो है निवास किया गया। और शाम के समय दो तारीख को भगवान के लिए रसों के अंदर रसो वैसा भगवान को रस स्वरूप कहा गया है, इसलिए भगवान के लिए विभिन्न प्रकार के रस, जिसमें मुख्य रूप से घी, विशेष रूप से जो है अनेक प्रकार के जो है पदार्थों का रस, फलों का रस भगवान को अर्पित किया गया है। इसी प्रकार से सभी लोग भगवान का मंगल दर्शन कर सकें, इसके लिए कल दोपहर के समय एक बजे सारे के सारे सफीदों के अंदर विद्वान लोगों के साथ, गाजे बाजे के साथ, धर्म धार्मिक उत्सव के साथ भगवान की नगर परिक्रमा का कार्यक्रम होगा। उसके बाद भगवान के लिए जो है शयन होगा। ये सनातन पद्धति अपने आप में मानवीयकरण लिए हुए है। भगवान का मानवीयकरण करते हुए भगवान शिव और पार्वती के विवाह पर जो शिवरात्रि का उत्सव मनाया जाता है, उसी को ध्यान में रखते हुए भगवान का शयन होगा। और उसके बाद चार तारीख को महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर वेद मंत्रों के साथ रुद्राष्टाध्यायी पाठ के साथ जो है भगवान का जो है स्थापना का कार्य होगा, जो कि अचल प्राण प्रतिष्ठा कहा जाता है, उसे फिर हिलाया नहीं जाता। और इस प्रकार से रात्रि के अंदर, शिवरात्रि के अंदर भगवान की चार बार रात्रि को पूजा की जाएगी, अनेक पदार्थों के साथ रुद्राभिषेक किया जाएगा। ये भगवान शिवरात्रि का पावन पर्व सभी के लिए मंगलकारी हो, इसी भावना के साथ लेकर के इस परम पावन पवित्र तीर्थ नाग क्षेत्र के अंदर इस महत्वपूर्ण यज्ञ का आयोजन किया है। हमारी शुभकामनाएं रहेंगी इस नगर के लिए भी और सभी लोगों के लिए कि सभी के लिए यह शिवरात्रि का पावन पर्व मंगलमय हो।
तो पंडित जी, इसमें इस कार्यक्रम के अंदर आपके साथ और लोग भी हैं क्या? आपकी पूरी टीम आई है, उस टीम में कौन कौन लोग हैं?
उसके अंदर जो है बड़े विद्वान लोग हैं। मेरे साथ जो है आचार्य जो हैं शास्त्री महोदय मनोज शास्त्री जी आए हुए हैं, दशरथ शास्त्री जी हमारे साथ हैं, हमारे साथ जो है रमेश वत्स जी आए हुए हैं, हमारे साथ जो है सभी विद्वान लोग यहाँ पर इकट्ठे हैं। अशोक शास्त्री जी हमारे साथ हैं। यहाँ के विद्वान ब्राह्मण स्थानीय लोग आ करके और भगवान की पूजा करते हैं। बड़ा मांगलिक उत्सव चला हुआ है।
तो यहाँ देखा आपने, हम अपने दर्शकों को दिखाना चाहेंगे संसार क्रांति के माध्यम से फाल्गुन कृष्ण दशमी शुक्रवार 1 मार्च 2019 से फाल्गुन कृष्ण महाशिवरात्रि सोमवार 4 मार्च 2019 को ये मनाई जा रही है। बड़े धूमधाम से यहाँ ऐतिहासिक नगरी है सफ़ेदों और एक ऐतिहासिक मंदिर यहाँ पे नागक्षेत्र मंदिर तीर्थ कहा जाता है, जिसे उसके अंदर ये कार्यक्रम संपन्न किया जा रहा है। तो हाँ, हमारी भी इस कार्यक्रम को लेकर शुभकामनाएँ हैं पूरे नगर निवासियों को। ये कार्यक्रम जो भगवान शंकर का कार्यक्रम रखा गया है और संसार क्रांति के माध्यम से हम अपने पूरे दर्शकों को ये दिखाना चाहेंगे कि इस कार्यक्रम में आप सभी लोग बढ़ चढ़ कर भाग लें। पंडित जी, और कोई जानकारी देना चाहेंगे इस कार्यक्रम के बारे में आप?
इस कार्यक्रम के अंदर विशेष तौर पर आजकल का जो माहौल चला हुआ है, भारत के अंदर जो आतंकवाद की स्थिति चली हुई है, उसके लिए एक विशेष हम अभिषेक करेंगे। तेल के द्वारा भगवान का रुद्राभिषेक किया जाएगा, जिसके अंदर ये विशेष बात रहेगी, जो हमसे टकराएगा चूर चूर हो जाएगा, जो भारत भूमि के साथ जो गद्दारी करेगा उनका सर्वनाश के लिए हम जो है तेल के साथ भगवान महादेव के पूजा करेंगे। यहाँ पर विशेष तौर पर हम भारत माता की जय जयकार के लिए यहाँ पर जो है जय जयकार लगवाते हैं और शत्रुओं के विनाश के लिए भगवान सदाशिव से प्रार्थना करते हैं। भगवान सदाशिव सबका कल्याण करें। विशेष रूप से रुद्र रूप के अंदर भगवान शिव हमारे देशभक्तों के अंदर, हमारे नौजवानों के अंदर, हमारे जो वीर भारत भूमि की रक्षा करने वाले हैं उनके अंदर बल दें और हमारा राष्ट्र विश्व के साथ मंगल ही मंगल के साथ तरक्की को प्राप्त करने वाला हो, उन्नति को प्राप्त करने वाला हो। ये विशेष हमारा संदेश रहेगा कि सभी लोग सनातन धर्म पद्धति के साथ भारत माता के साथ जो है जुड़ जाएं और भारत माता की जयकारे के साथ इस बार की शिवरात्रि को मनाएं।
तो ये थे हमारे साथ पंडित जी जिन्होंने इस कार्यक्रम के बारे में पूरी जानकारी जो 1 मार्च से लेके और 4 मार्च तक चलने वाला है आ, नगर के सफ़ेदो नगर के नागक्षेत्र मंदिर में, जहां पूरी हमने अपने दर्शकों को जानकारी पंडित जी द्वारा दी गई है। और हम उम्मीद करते हैं कि इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए जो ये भक्ति रस का कार्यक्रम है महाशिवरात्रि के मौके मनाया जाए, सभी नगर में बढ़ चढ़ कर भाग लेंगे और इस कार्यक्रम को सफल बनाने में यहाँ पूरा अपना सहयोग देंगे तन मन धन से। SANSAR KRANTI NEWS चैनल से मैं हरीश कपूर अपने कैमरामैन सहयोगी सुनील यादव के साथ।